नमस्कार मित्रों, मैं RAJESH SHUKLA आपके YouTube channel game changer 2.0 पर आपका स्वागत करता हूँ। तो चलिए आज हम अगले टॉपिक को लेके चलते हैं जिसका नाम क्रिया है। तो चलिए समय को न गंवाते हुए हम आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्रिया किसे कहते हैं। तो जिन शब्दों से कार्य के होने का बोध होता है, जिन शब्दों से कार्य के होने का बोध होता है उसे क्रिया कहते हैं। जैसे खाना, पीना, सोना, रोना आदि। तो जिन भी शब्दों से कार्य के होने का बोध होगा उसे क्या कहेंगे? क्रिया कहेंगे। जैसे देख लीजिए, लिखा है वह घर जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे जाने का कार्य हो रहा है। कौन सा कार्य हो रहा है? जाने का। तो यही क्या कहलाएगी? क्रिया कहलाएगी। तो जिन भी शब्दों से कार्य के होने का बोध होता है वही क्या कहलाती है? क्रिया कहलाती है। अब क्रिया में क्या होता है? धातु रूप। धातु रूप क्या होता है देखते हैं। धातु रूप मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगा आपके लिए। तो क्रिया के मूल रूप को ही धातु रूप कहते हैं। मूल रूप अर्थात मुख्य रूप को, क्रिया के मूल रूप को ही धातु रूप कहते हैं। अब धातु रूप से ही क्रियापद का निर्माण होता है। देखते हैं कैसे। जैसे लिखा है पढ़, लिख, चल, दौड़, सो, पी आदि, ठीक है। अब ये सभी क्या हैं? धातु रूप हैं, क्योंकि ये क्रिया के मूल रूप हैं, ठीक है। आगे देखते हैं धातु रूप की पहचान कैसे होती है। धातु रूप की पहचान करते समय दिए गए शब्दांश में ना प्रत्यय, ठीक है। धातु रूप की पहचान करते समय दिए गए शब्दांश में ना प्रत्यय लगाकर देखें। यदि ना लगाने पर क्रिया बने तो समझना चाहिए कि वह शब्दांश धातु रूप है। आइए हम इसे उदाहरण के रूप में समझते हैं। जैसे आपने ऊपर पढ़ा कि कोई एक शब्दांश दिया हो या कोई क्रिया दी हो, उसके अंत में आप ना प्रत्यय जोड़ दीजिए। अगर ना जोड़ने पर कोई क्रिया बन रही है तो समझ जाइए कि वह दो शब्दांश दिया गया था वह धातु रूप है। जैसे लिखा हो चल, ठीक है, चल या हाँ, जैसे लिखा हो चल। अब इसी में हम क्या जोड़ देंगे? ना प्रत्यय जोड़ देंगे, बनेगा क्या? चलना। यही आपने ऊपर पढ़ा कि अगर कोई शब्दांश दिया हो, ठीक है, तो आप क्या, अगर आपको धातु रूप पता करना हो तो क्या करेंगे? उसके अंत में ना प्रत्यय जोड़ देंगे और ना प्रत्यय जोड़ने पर अगर क्रिया बन जाएगा तो आप समझ जाइएगा कि दिया गया जो शब्दांश था, जो दिया गया शब्दांश था वो क्या था? धातु रूप था। दूसरा उदाहरण देख लेते हैं। लिखा है पढ़, अब इसमें क्या जोड़ देंगे? ना। बना क्या? पढ़ना। फिर से यही ऊपर का हम परिभाषा देखते हैं, क्या लिखा था कि यदि कोई शब्दांश दिया हो, यदि कोई शब्दांश दिया हो तो उसमें ना प्रत्यय जोड़ने पर यदि वह एक क्रिया बन जाती है तो समझ जाइएगा कि दिया गया जो शब्दांश था वो क्या था? धातु रूप था। यही आपने यहाँ पर पढ़ा कि धातु रूप की पहचान करते समय दिए गए शब्दांश में ना प्रत्यय लगाकर देखें। यदि ना प्रत्यय लगाने पर क्रिया बन जाती है तो समझ जाना चाहिए कि वह शब्दांश वह शब्दांश जो दिया गया था वो क्या था? धातु रूप था। और अगर नहीं बनता है तो समझ जाइएगा कि वो धातु रूप नहीं है। ठीक है, उम्मीद करते हैं यहाँ तक समझ में आ गया होगा। आगे देखते हैं धातु रूप के भेद। ठीक है, तो धातु रूप के भेद देखते हैं। व्युत्पत्ति अथवा शब्द निर्माण के दृष्टि से धातु रूप दो प्रकार के होते हैं। व्युत्पत्ति अथवा शब्द निर्माण के दृष्टि से धातु रूप दो प्रकार के होते हैं, पहला मूल धातु और दूसरा यौगिक धातु। अब देखते हैं मूल धातु और यौगिक धातु। मूल धातु किसे कहते हैं? मूल धातु मूल धातु रूप स्वतंत्र होती है। मूल धातु रूप स्वतंत्र होती है, अतः यह किसी दूसरे शब्द पर निर्भर नहीं होती है। मूल धातु रूप स्वतंत्र होती है, अतः यह किसी दूसरे शब्द पर निर्भर नहीं होती है, अर्थात इन्हें किसी और की सहायता नहीं होती है। जैसे पढ़, लिख, खा, पी, चल, दौड़ आदि। जो धातु रूप धातु रूप का मूल रूप, माफ कीजिएगा, जो क्रिया का मूल रूप होता है, जो क्रिया का मूल रूप होता है, अर्थात जितने भी धातु रूप होते हैं वही क्या होते हैं? मूल धातु होते हैं। अब यौगिक धातु किसे कहते हैं? देखते हैं यौगिक धातु किसे कहते हैं। यौगिक धातु स्वतंत्र नहीं होते, ध्यान दीजिएगा, मूल धातु स्वतंत्र होते हैं परंतु यौगिक धातु स्वतंत्र नहीं होते हैं, क्योंकि यौगिक से ही पता चल जा रहा है कि यहाँ पर किसी की सहायता हुई होगी, क्योंकि यहाँ पे दो शब्दों के मेल से ही यौगिक बन सकता है, बल्कि यह प्रत्यय के योग से बनता है। ये किसके योग से बनता है? प्रत्यय के। फिर से ध्यान से देखिएगा, यौगिक धातु स्वतंत्र नहीं होती बल्कि यह प्रत्यय के योग से बनता है। यानी मूल धातु में जब प्रत्यय जोड़ देते हैं तो वही कैसा धातु बन जाता है? यौगिक धातु बन जाता है। जैसे पढ़ना, लिखना, पढ़ा, दौड़ा, चलना आदि। अब देखते हैं यौगिक धातु कैसे बनाइए।
हम यहाँ पे क्या करते हैं, पढ़ना को देखते हैं। ये पढ़ना कैसे बना होगा? पढ़ धन, इसमें ना प्रत्यय लगा होगा, यानी मूल धातु में ना प्रत्यय लगा तब पढ़ना बना, तब ये यौगिक बना। ऐसे आपका लिख धन ना, ये दोनों मिला के क्या बना? लिखना। अब पढ़ धन आ, क्या बन गया? पढ़ा। ऐसे दौड़ धन आ, ऐसे चल धन ना आदि। यानी मूल धातु में यहाँ पे सब में देख रहे हैं कि प्रत्यय जुड़ा हुआ है और इसे प्रत्यय के योग के कारण इसे कौन सा धातु रूप कहा गया? यौगिक धातु रूप कहा गया। ठीक है, उम्मीद करते हैं यहाँ तक समझ में आई होगी। एक बार दोबारा देख लेते हैं कि मूल धातु जो होते हैं वो स्वतंत्र होते हैं, ठीक है, और जो यौगिक धातु होते हैं उन्हीं मूल धातुओं के अंत में प्रत्यय को जोड़कर बनाया जाता है। ठीक है, अब आगे देखते हैं, यौगिक धातु तीन प्रकार के होते हैं। यौगिक धातु कितने प्रकार के होते हैं? तीन प्रकार के होते हैं। हम यहाँ पे कोशिश यही करेंगे कि आपके व्याकरण के प्रत्येक चैप्टर से कोई भी टॉपिक छूट ना पाए, ठीक है, और ये सभी आपके लिए अत्यंत महत्वपूर्ण रहेंगे। यौगिक धातु कितने प्रकार के होते हैं? तीन प्रकार के होते हैं। कौन कौन से? प्रेरणार्थक, यौगिक धातु और नाम धातु। धातु को ही हम क्रिया कहते हैं। अब आप चाहे कह सकते हैं प्रेरणार्थक क्रिया, यौगिक क्रिया और नाम धातु या नाम क्रिया, ठीक है। अब शुरू करते हैं प्रेरणार्थक क्रिया। अब प्रेरणार्थक क्रिया किसे कहते हैं या प्रेरणार्थक धातु किसे कहते हैं, देखते हैं। जिन क्रियाओं से यह पता चलता है कि कर्ता स्वयं, ये आगे पीछे होगा, कर्ता स्वयं कार्य ना करके किसी दूसरे को कार्य करने के लिए प्रेरित करता है, वही क्या कहलाता है? प्रेरणार्थक क्रिया कहलाती है। फिर से ध्यान से देखिए, जिन क्रियाओं से यह पता चलता है कि कर्ता स्वयं ना कार्य करके किसी दूसरे को कार्य करने के लिए प्रेरित करता है, वही कैसी क्रिया कहलाती है? प्रेरणार्थक क्रिया कहलाती है। अब मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट, प्रेरणार्थक क्रियाएं जो होती हैं वो अकर्मक व सकर्मक दोनों क्रियाओं से बनती हैं। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपके लिए कि प्रेरणार्थक क्रियाएं अकर्मक व सकर्मक दोनों क्रियाओं के मेल से बनती हैं। अगला पॉइंट, आना और लाना। जब मूल धातु के अंत में आना और लाना प्रत्यय जोड़ा जाएगा तो प्रथम प्रेरणार्थक क्रिया कहलाएगी। ध्यान दीजिएगा, अगर मूल धातु के अंत में आना और लाना प्रत्यय जोड़ा जाएगा तो कैसी क्रियाएं होंगी? प्रथम प्रेरणार्थक क्रिया होगी। तथा यदि मूल धातु के अंत में वाना प्रत्यय जोड़ा जाएगा तो वो द्वितीय प्रेरणार्थक क्रिया बनेगी। ठीक है, जैसे उदाहरण में देख लेते हैं, यहाँ लिखा उठाना और उठवाना, तो उठ धन आना, तब बना उठाना। और अगर अंत में आना जोड़ा जाएगा तो वो कैसे बनेंगी? प्रथम प्रेरणार्थक बनेगी। ठीक है, जबकि अगर उठ धन वाना लिखा है तो ये कैसी बनेंगी? द्वितीय बनेंगी। अगर मूल धातु के अंत में आना या लाना जोड़ा जाएगा तो प्रथम बनेंगी, जो कि उठाना हो गया। और अगर वाना जोड़ा जाएगा मूल धातु क्रिया, मूल धातु के अंत में तो वो द्वितीय बनेंगी, जो ये है। ठीक है, उम्मीद करते हैं इतना समझ में आ गया होगा। अगला देखते हैं। अगला है दिलाना और दिलाना और दिलवाना। दिल में दिला में आना जुड़ा है और दिला में वाना जुड़ा है। ये प्रथम बना, ये द्वितीय बना। ये प्रथम प्रेरणार्थक है, ये द्वितीय प्रेरणार्थक है। अगला देखते हैं कराना और करवाना। कर में आना जुड़ा है और कर में वाना जुड़ा है। ये प्रथम प्रेरणार्थक बन गया, ये द्वितीय बन गया। अगला देखते हैं सुलाना, सुलवाना, खिलाना, खिलवाना, पिलाना, पिलवाना। ये सभी प्रथम है और जबकि ये सभी द्वितीय हैं, क्योंकि इन सभी के अंत में आना जुड़ा है और इन सभी के अंत में वाना जुड़ा है। अब हमने इसकी परिभाषा पढ़ी कि प्रेरणार्थक, जो प्रेरणार्थक क्रियाएं होती हैं इसमें कर्ता अपना कार्य स्वयं न करके दूसरे को करने के लिए प्रेरित करता है। तो देखिए जितनी भी क्रियाएं हैं, दिलाना या दिलवाना, जो कार्य हो रहा है ये खुद ना करके, ये खुद ना करके कर्ता दूसरे से करवा रहा है। और जहाँ पे क्रिया दूसरे से संपादित कराई जाती है, अपने द्वारा ना कराई जाए, वही कैसी क्रिया होती है? वही प्रेरणार्थक क्रिया होती है। उम्मीद करते हैं यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। फिर से ध्यान से देख लीजिएगा कि जहाँ पे कर्ता अपना कार्य स्वयं ना करके दूसरे से करवाता है, वह कैसी क्रिया होती है? वह प्रेरणार्थक होती है। यह क्रिया अकर्मक और सकर्मक दोनों क्रियाओं के मेल से बन, दोनों क्रियाओं में बनती है। ठीक है, और यदि इसमें मूल धातु के अंत में आना जुड़ता है, आना जुड़ता है तो प्रथम प्रेरणार्थक क्रिया, और अगर वाना जुड़ता है तो द्वितीय प्रेरणार्थक क्रिया बनती है। ठीक है, आगे चलते हैं। दूसरा है यौगिक धातु। अब यौगिक धातु क्या है? दो या दो से अधिक धातुओं के संयोग से जो यौगिक जो बनता है उसे यौगिक क्रिया का निर्माण होता है। ध्यान से देखते हैं, दो या दो से अधिक धातुओं के संयोग से यौगिक क्रिया का निर्माण होता है। अब उदाहरण देखते हैं तब समझते हैं। जैसे उठना बैठना, खेलना कूदना, खाना पीना, घूमना टहलना। हम देख रहे हैं यहाँ पे कम से कम दो क्रियाएँ साथ में जुड़ी हुई हैं, तो जहाँ पर कम से कम दो क्रियाएँ साथ में होंगी वही कैसी क्रियाएँ होंगी, वही यौगिक क्रियाएँ होंगी, क्योंकि ये जोड़े में होती हैं, ये दो से अधिक भी हो सकती हैं। चलना, दौड़ना, घूमना, चलना, दौड़ना, उठना, चलना, दौड़ना, टहलना आदि जैसे भी कर लीजिए आप, कम से कम दो होना चाहिए यहाँ पे, ठीक है। कम से कम दो क्रियाओं के संयोग से जो क्रिया बनेगी वही यौगिक क्रिया बनेगी। अगला, नाम धातु। नाम धातु क्या होता है? संज्ञा या विशेषण से बनने वाले धातु को नाम धातु कहते हैं। नाम से ही समझ जाइए कि नाम मतलब संज्ञा हो गया। संज्ञा या विशेषण से बनने वाली धातु को नाम धातु कहते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगा आपके लिए। संज्ञा या विशेषण से बनने वाली धातु को क्या कहते हैं? नाम धातु कहते हैं। जैसे गाली, यहाँ गाली संज्ञा का काम करेगा, ठीक है। अब क्रिया को संज्ञा के रूप में प्रस्तुत किया जा सकता है, इसके बारे में हम आगे चर्चा करेंगे। तो गाली को यहाँ क्या माना जा रहा है? संज्ञा। इसे गाली में प्रत्यय जोड़ दिया गया आना, तो बन गया गरियाना, ये आपका बन गया, ठीक है, नाम धातु। अगला लात, लात आपका संज्ञा का कार्य कर रहा है और लात में आना प्रत्यय जोड़ दिया गया, बन गया लतियाना, ये आपका क्या बन गया? नाम धातु। बात आपका संज्ञा का कार्य कर रहा है, इसी में आना प्रत्यय जोड़ दिया गया, क्या बन गया? बतियाना। गरम आपका विशेषण है, विशेषण में आना जोड़ दिया गया, गरमाना बन गया। चिकना आपका विशेषण है, विशेषण में आना जोड़ दिया गया, बन गया चिकनाना, ठीक है। ठंडा आपका विशेषण है, इसमें आना प्रत्यय जोड़ दिया गया, क्या बन गया? ठंडाना। यानी संज्ञा और विशेषण के अंत में जब कोई प्रत्यय जोड़ के किसी क्रिया का निर्माण किया जाएगा, या फिर ऐसे कह लीजिए संज्ञा या विशेषण से निर्मित क्रियाओं को क्या कहते हैं? नाम धातु कहते हैं। ये सभी आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेंगे, आप एक बार रिवाइज कर लीजिए तीनों। पहला आपका था प्रेरणार्थक, जिसमें कर्ता अपना कार्य स्वयं ना करके दूसरे से करवाता है, वह प्रेरणार्थक होती है। इसमें अकर्मक व सकर्मक दोनों क्रियाएं होती हैं। इसमें यदि मूल धातु के अंत में आना प्रत्यय जुड़ेगा तो प्रथम बनेगा और वाना जुड़ेगा तो द्वितीय बनेगा। अगला आपने देखा कि यौगिक दो या दो से अधिक धातुओं के संयोग से ही यौगिक धातु का निर्माण होता है, ध्यान रहे। अगला, इसकी परिभाषाएं भी इंपॉर्टेंट रहेंगी। संज्ञा या विशेषण से बनने वाली धातु को क्या कहते हैं? नाम धातु कहते हैं। उम्मीद करते हैं आज की यह टॉपिक आपको बेहतरीन समझ में आई होगी। यदि आप ऐसा कुछ है जो आपको ना समझ में आया हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। क्रिया के आगे की भाग की चर्चा हम अगले टॉपिक में अगले वीडियो में करेंगे। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।